नमस्कार, ईटीवी भारत में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे कोरोना के बढ़ते संक्रमण की। शहडोल जिले में भी एक बार फिर से कोरोना का संक्रमण बढ़ना शुरू हो गया है। जिले में बीते मंगलवार तक 28 कोरोना के एक्टिव केस हैं और जिस तरह से हर दिन कोरोना के नए मरीज आ रहे हैं उसे देखकर यही लग रहा है कि ये संख्या और बढ़ेगी। ऐसे में बात की जाए शादियों की सुदिन की तो मकर संक्रांति के बाद से एक बार फिर से विवाह के शुभ मुहूर्त शुरू हो रहे हैं और ऐसे में शादी ब्याह करने वाले लोग असमंजस में हैं कि वो करें तो करें क्या,
इस वर्ष शादी के मुहूर्त 15 जनवरी से शुरू हो रहे हैं। 14 जनवरी से सूर्य उत्तरायण होंगे और जैसे उत्तरायण होंगे तो मुहूर्त खुल जाएगा। तो जनवरी से लेकर के और जुलाई के बीच में कुल 60 मुहूर्त बन रहे हैं। अभी जनवरी और फरवरी के सभी मुहूर्त बनाए हुए हैं, हमारे जजमान सब बनवा कर ले गए हैं। वो बार बार आके यही बोल रहे हैं कि गुरुजी कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है और मुहूर्त भी बिल्कुल पास में आ चुके हैं, क्या किया जाए, कैसे किया जाए। अभी अभी एक घंटा पहले एक सिंह साहब आए थे, तो उनका यही सत्रह जनवरी को का विवाह है, कार्ड खरीद लिए हैं, बड़े पंडाल भी बुक कर लिए हैं, असमंजस में हैं कि कार्ड बनवा लें और कहीं पाबंदी लग जाएगी तो नुकसान होगा, लोग पहुंच नहीं पाएंगे, पंडाल में भी बहुत अधिक खर्च हो जाएगा। तो भी टालने की स्थिति में है कि यदि मई जून में मुहूर्त बन जाए। ऐसे कई लोग आ चुके हैं कि मुहूर्त को टाला जाए या कैसे किया जाए, क्योंकि कोरोना काल में संक्रमण बढ़ता ही जा रहा है और लोग परेशान हैं, घबराए हुए हैं। इस स्थिति में क्या करें, ऐसा सलाह मशविरा करने प्रत्येक दिन आ रहे हैं।
देखिए, लोगों में जो स्थितियाँ पैदा हो रही हैं, बहुतों ने तो न, क्या किया है कि मैरिज हॉल बुक कर लिए हैं और शादी के कार्ड भी छपवा लिए हैं। अब कार्ड को लेके ये असमंजस पैदा हो रहा है कि कार्ड दें कि ना दें और कार्ड देने के बाद लोग आएंगे कि नहीं आएंगे। लोगों ने कहा ये सोचा था कि ठंडी कम हो जाए तो शादियाँ करेंगे, अब लेकिन शादी को लेके बड़ी गंभीर स्थिति पैदा हो रही है। हमारे पहचान में, हमारे रिश्तेदारी में खुद कई जगह शादियाँ हैं। शादी को लेके लोग एक भयावह स्थिति पैदा होने वाली है और उसमें लोग सोच रहे हैं कि हम कैसे जो है शादी करेंगे।
अभी वर्तमान में कपड़े बहुत ज़्यादा मात्रा में लाए गए क्योंकि आगे जो है पंद्रह तारीख बाद लगन खुलने वाला है और शादियाँ बहुत है। अब यदि लॉकडाउन होता है तो सारे कपड़े पड़े रह जाएंगे लॉकडाउन के चलते और शादियाँ सब कैंसिल हो जाएंगी और व्यापार पर इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा। मतलब पूंजी पूरी डूब जाएगी।
क्योंकि अगर संक्रमण बढ़ता है तो जिस तरह से पिछले दो लहर का अनुभव है, पाबंदियां लगेंगी और अगर पाबंदियां लगेंगी तो फिर इनके विवाह में भी खलल पैदा हो सकता है। ऐसे में जो शादी ब्याह करने वाले हैं वो पंडितों के पास पहुंच रहे हैं, आगे के सुदिन के बारे में पता कर रहे हैं। इसके अलावा कार्ड छपवाना है कि नहीं छपवाना, मैरिज हॉल बुक करने को लेकर भी लोग पशोपेश में हैं कि पैसा भी फंस जाए और शादी भी ना हो पाए। तो कुल मिलाकर जिस तरह से माहौल बना हुआ है, काफ़ी असमंजस वाला माहौल बना हुआ है और ख़ासकर वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं जिन्हें इन आगामी एक दो महीने में शादी ब्याह अपने घरों में करनी है। शहडोल से अखिलेश शुक्ला, ETV Bharat, Madhya Pradesh.